Yamunanagar RTA विभाग ने बड़ी कार्यवाही करते हुए साल के आखिरी महीने December के पहले हफ्ते में 50 लाख रुपए व नवंबर माह में रिकॉर्ड तोड़ दो करोड़ का राजस्व ओवरलोड वाहनों से इकट्ठा किया। जिले में जिस तरह से ओवरलोड पर कार्यवाही जारी है, वहीं आरटीए विभाग का कहना है कि December माह में नवंबर महीने का भी रिकॉर्ड टूटेगा और ओवरलोड पर अंकुश के लिए जिले में कार्यवाही जारी रहेगी। वह कोई ओवरलोड वाहन जिले को क्रॉस नहीं कर पाएगा।
जैसे नवंबर में हमारे द्वारा दो करोड़ के करीब कंपोजिशन जमा करवाई गई थी और 500 के करीब वाहनों को चलान किया गया, इम्पाउंड किया गया था। अब एक December से लेकर और आज 9 नवंबर तक कम से कम डेढ़ सौ के करीब व्हीकल इम्पाउंड किए गए हैं और हमारी कंपोजिशन अब तक सत्तर लाख के करीब हो गई है, जिसमें हमने कम से कम 500-600 के करीब ओवरलोड वाहनों को रोक के चेक किया, जिसमें से डेढ़ सौ के करीब वाहन ही ओवरलोड पाए गए। इसलिए इससे ये प्रतीत होता है जो पिछले दो चार पाँच महीने से ओवरलोड ज़्यादा चल रहा था, अब दो महीने की जो हमारी 24 घंटे टीम रोड पे काम कर रही है, उसकी वजह से इतना ओवरलोड कम हो गया है कि भाई पाँच सौ छः सौ वाहन हमने चेक किए हैं। रात को भी हमने कम से कम कोई पैंतालीस के करीब ट्रकों को रोक के उनका कांटा करवाया, जिसमें से सिर्फ 19 व्हीकल ही ओवरलोड पाए गए। इसमें से रेत रोड़ी बजरी के सिर्फ दो मिले, बाकी रेत रोड़ी बजरी का जो मटेरियल है माइनिंग का, वो तकरीबन व्हीकल ऑन अंडरलोड पाया गया था। और बाकी जो ये अब चलान हमारे हुए हैं वो अदर मटेरियल के हैं। कभी कभार जो पत्थर आ गया पोंटा साहब से ब्लैक वाला, कोई पुट्टी आ गई, इस तरह के चलान हैं। तो ओवरलोड तकरीबन 80-90% तक ज़िले में लगाम लग चुकी है। जैसे अब धुंध धुंध का सीज़न चल रहा है, इस वजह से भी हम लोगों को अवेयर कर रहे हैं। पासिंग के दौरान अब ट्रैफिक पुलिस के साथ मिलके कॉलेजेस और स्कूलों में अवेयरनेस एक्टिविटीज़ की जा रही है। उनको समझाया जा रहा है धुंध में ना सफ़र करें, बाहर ना निकलें, निकले तो आगे पीछे अपनी रिफ्लेक्टर टेप लगी हो, इमरजेंसी में ही सुबह और लेट नाइट आप बाहर निकलें, क्योंकि इस एरिया में धुंध पहले और, और ज़िलों से काफ़ी ज़्यादा रहती है, क्योंकि यमुना की वजह से और ग्रीनरी ज़्यादा है। तो इससे दुर्घटनाओं में असर तो काफ़ी पड़ेगा ही। जब व्हीकल अंडरलोड चलेंगे तो दुर्घटना पे भी इसका असर पड़ेगा और हमारी जो सड़कें हैं उसका भी और उनके अपने व्हीकल का भी कम नुकसान होगा। तो तकरीबन वाहन स्वामियों को समझ आ गया कि अंडरलोड चल के हर तरह का फ़ायदा है।